नमस्कार मित्रों, जय हिंद। आज हम सभी को देखना है कि इंडिया जो पॉलिटिकल मैप के बारे में जो अध्ययन कर रहे थे उसके दूसरा सेगमेंट के बारे में चलेंगे कि दूसरा सेगमेंट में किस प्रकार से वहां से आगे पढ़ना चाहिए उसके बारे में देखेंगे। इससे पहले विशेष सूचना आपको फिर से दे देना चाहता हूं कि नेक्स्ट दिन से जो क्या है कि आपकी जो घटना चक्र के प्रैक्टिस जो लेकर आ रहा हूं, आप सभी जो भी लोग इस वीडियो को देखते हैं, एक आपसे विनम्र निवेदन है, आपसे रिक्वेस्ट भी है कि आप सभी कुछ सुझाव को दीजिए कमेंट के माध्यम से, अगर हो सकता है तो। दूसरी चीज आपसे कहना नहीं चाहूंगा, आगे चलकर आइए देखते हैं कि एक विशेष करके हम लोगों को देखना है कि एक बहुत ही क्या है कि महत्वपूर्ण जो क्या है कि ये इंडिया है, यानी कि ये भारत का मैप है, हमारा देश का ये मैप है। और इस देश के मैप के बारे में अगर बात करूं तो इसके हम लोग बाहरी हर एक चीज देख चुके थे। इसके सबसे पहले देखते हैं कि यहाँ से जो क्या है कि एक आपको क्या अक्षांश गुजरती है जिसका नाम है आपको क्या कि विशेष करके ध्यान रखेंगे कि साढ़े तेईस डिग्री क्या है कि आपको कि इसको क्या नाम है तो साढ़े इसका कर्क रेखा, कौन सी रेखा तो आपको कर्क रेखा। और जो कर्क रेखा है ये क्या है कि साढ़े तेईस डिग्री क्या है कि नॉर्थ आपको क्या है कि अक्षांश है। कौन सा अक्षांश है बाबू, तो नॉर्थ क्या है कि अक्षांश है। तो इसके बारे में विशेष करके ध्यान रखिएगा। ये क्या है तो ट्रॉपिक ऑफ क्या है कि कैंसर है। क्या है ट्रॉपिक ऑफ क्या कि आपको कैंसर है। कौन सी, तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। तो इसके बारे में विशेष करके ध्यान रखिएगा कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है कि भारत के कितने राज्यों से गुजरती है, तो ये जो है कि भारत के कितने, तो भारत के क्या है कि आपको आठ राज्यों से, ये साढ़े तेईस डिग्री जो नॉर्थ है ना अक्षांश जो है, तो ये भारत के कितने राज्यों से गुजरती है, तो विशेष करके ध्यान रखिएगा कि भारत के क्या कि आठ राज्यों से गुजरती है। कितने राज्यों से गुजरती है, तो आठ राज्यों से। कितने राज्यों से, तो आठ राज्यों से। अब यहाँ पर प्रश्न पूछ लेता है कि जो आठ राज्य कौन कौन से हैं, तो सबसे पहले विशेष करके ध्यान रखिएगा कि एक देखने को मिल रहा है कि ये गुजरात है, पश्चिमी, सबसे पश्चिम में क्या है कि एक गुजरात है। दूसरी आपको देखने को मिल रहा है आपको क्या है कि दूसरी आपको देखने को मिल रहा है कि एक क्या है कि ये मध्य प्रदेश है। कौन सा है, तो मध्य प्रदेश, सॉरी राजस्थान। दूसरी कौन सी, राजस्थान। आ, दूसरी क्या है कि राजस्थान से गुजरती है। और तीसरी आपको विशेष करके ध्यान रखिएगा कि ये क्या है कि मध्य प्रदेश से। कौन से, तो मध्य प्रदेश से। उसके बाद क्या है कि मध्य प्रदेश के बाद आपको क्या है कि एक छत्तीसगढ़ से, एक क्या है कि आपको छत्तीसगढ़ के, सॉरी, तो इसके बारे में विशेष करके एक आपको दो, आपको तीन, आपको चार, एक क्या पांच, एक छह और एक सात और एक क्या आठ।
कि उसके बाद देखिएगा कि ये क्या है कि एक झारखंड से गुजरती है, किससे, तो झारखंड से। फिर उसके बाद पश्चिम बंगाल, फिर आपके क्या त्रिपुरा और क्या आप मिजोरम, है कि नहीं। देखने को मिल रहा है कि आपको कितने राज्यों से गुजरती है, तो आठ। अगर जब बात करें हम सभी पूरब से, आपको विशेष करके ध्यान रखिएगा कहाँ से, तो आपको पश्चिम से पूरब की तरफ। तो ये जो पश्चिम से अगर पूरब की तरफ हम इसको लेकर चलें कि पश्चिम से पूरब की तरफ, तो विशेष करके ध्यान रखिएगा कि पहला चीज क्या है कि आपको क्या गुजरात से, किससे, तो गुजरात। दूसरी आपको क्या है कि आपको राजस्थान, कौन सा, तो राजस्थान। तीसरी आपको अगर जो हम सभी बात करें तो तीसरी विशेष करके ध्यान रखिएगा क्या कि आपको मध्य प्रदेश, कौन सा, तो मध्य प्रदेश। चौथी अगर जो बात करें तो चौथी आपको क्या है कि आपको छत्तीसगढ़, कौन सा, तो छत्तीसगढ़। विशेष करके ध्यान रखिएगा कि छत्तीसगढ़। अगर पांचवा की बात करते हैं तो आपको पांचवा जो क्या है कि आपको विशेष करके ध्यान रखिएगा कि आपको क्या कि झारखंड, कौन सा, तो झारखंड। उसके बाद छठवां आपको क्या कि पश्चिम बंगाल, छठवां आपको क्या कि पश्चिम बंगाल, विशेष करके ध्यान रखिएगा कौन सा, तो पश्चिम बंगाल। तो पश्चिम बंगाल से विशेष करके ध्यान रखिएगा कि पश्चिम बंगाल। उसके बाद आपको देख रहे हैं कि सातवां जो क्या है कि आपको क्या है कि त्रिपुरा, सातवां कौन सा क्या है, तो त्रिपुरा। और त्रिपुरा आठवां कौन सा है आपको मिजोरम, कौन सा, तो मिजोरम, मिजोरम। तो इतने देशों से क्या कर रही है, इतने राज्यों से गुजर रही है। कितने राज्यों से गुजर रही है, तो आठ राज्यों से गुजर रही है। इसको विशेष करके ध्यान रखिएगा कितने राज्यों से गुजर रही है, तो आठ राज्यों से गुजर रही है। जिसको विशेष करके ध्यान रखिएगा कि गुजरात आपको क्या है कि राजस्थान, राजस्थान के बाद मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के बाद छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के बाद क्या झारखंड, उसके बाद आपको पश्चिम बंगाल, उसके बाद त्रिपुरा, उसके बाद क्या है कि मिजोरम, यानी कि आठ राज्यों से गुजर रही। वही अगर बात कर लेगा यहां पर देखना विशेष करके कि कभी कभी क्या करता है कि कभी कभी क्या कर लेता है कि पूछ लेता है कि विशेष करके ध्यान पूरब से अगर पश्चिम के क्रम में अगर पूछेगा तो पूरब से अगर पश्चिम के क्रम में जाओगे तो पहले क्या मिजोरम, उसके बाद त्रिपुरा, उसके बाद पश्चिम बंगाल, झारखंड, उसके बाद छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के बाद क्या आपको मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के राजस्थान, राजस्थान के बाद क्या आपके गुजरात। यानी कि कहने के तात्पर्य है कि इधर से अगर पूछता है तो इस क्रम को विशेष करके ध्यान रखिएगा कि इस क्षेत्र से, और वही इधर से अगर पूछे तो इधर से पूछे तो पहले गुजरात आएगा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, आपको क्या छत्तीसगढ़, राजस्थान, आप सॉरी आपको झारखंड, उसके बाद पश्चिम बंगाल, उसके बाद क्या त्रिपुरा, उसके बाद मिजोरम, है कि नहीं। अब देखो बात कि इसके बाद क्या है, विशेष करके ध्यान रखिएगा कि भारत को कई जोनों में बांटा गया। जोन के मतलब क्या कि कई अंचल में बांटा गया है। तो उस अंचल में देख लेंगे कि कौन सा जोन में, अगर जो पश्चिमी अंचल में या वेस्टर्न आपको जोन में किन किन राज्यों को शामिल किया जाए, पूछता है कि ये आपको बिहार है तो किस जोन का है, है कि नहीं। अगर जो बिहार झारखंड है तो आपको किस जोन के अंतर्गत आता है। तो सबसे पहले विशेष करके ध्यान रखिएगा, अगर हम सभी बात करते हैं तो इसको जोन के अकॉर्डिंग हम लोग क्या करेंगे, पढ़ेंगे। तो सबसे पहले अगर जब मान लो कि हम सभी उत्तर उत्तरी अंचल की बात करते हैं, कौन सी, तो उत्तरी अंचल की बात करते हैं।
कि उत्तरी अंचल में आपको कौन कौन से शामिल है। तो देखो बाबू कि उत्तरी अंचल के हम सभी बात करें तो उत्तरी अंचल के बात करें तो इसको ध्यान रखिएगा, ये क्या है कि आपको ये आपको उत्तरी अंचल में विशेष करके क्या कि आपको उत्तर प्रदेश, देखिए ये उत्तर प्रदेश एक, दूसरा क्या है कि आपको क्या है कि विशेष करके ध्यान रखिएगा क्या कि हरियाणा, दूसरा कौन सा हरियाणा, चौथा तीसरा आपको कौन सा था आपको पंजाब, इसको भी ध्यान रखिएगा। उसके बाद क्या है कि हिमाचल प्रदेश और उसके बाद आपको क्या उत्तराखंड। यानी कि कहने के तात्पर्य है कि उत्तरी अंचल के हम सभी बात करते हैं तो उत्तरी अंचल में क्या है ये पांच है। तो पांच में विशेष करके ध्यान रखिएगा कि अगर पांच के बारे में उत्तरी अंचल की बात करें तो ये क्या है कि हिमाचल जो प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश। दूसरी आपको क्या है कि उत्तराखंड, कौन सा उत्तराखंड। तीसरी आपको बात करें तो क्या तो उत्तर प्रदेश, कौन सा उत्तर प्रदेश। चौथी अगर जब बात करें आपको क्या तो चौथी आपको क्या बात करें तो आपको चौथी में क्या है कि हरियाणा, कौन सा। उसके बाद आपको क्या है कि पांचवी क्या है कि पंजाब, कौन सा पंजाब। कि ये क्या है कि उत्तरांचल में है, उत्तर उत्तरी उत्तरी अंचल में है, यानी कि नॉर्थ क्या है कि जोन में है, कि नॉर्थ जोन में है। उसके बाद अगर जो बात करें हम सभी कि पश्चिमी जोन की अगर बात करते हैं कि विशेष करके ध्यान रखिएगा कि अगर हम सभी पश्चिमी जोन की बात करें तो पश्चिमी जोन की अगर हम सभी बात करें कि किसकी, तो पश्चिमी जोन की विशेष करके ध्यान रखेंगे। पश्चिमी अंचल की अगर हम सभी बात करें किसकी, तो पश्चिमी अंचल की, तो इस पश्चिमी अंचल में आपको शामिल होता है तो एक विशेष करके ध्यान रखिएगा ये राजस्थान, ये राजस्थान, ये कौन सा राजस्थान। उसके बाद क्या है कि गुजरात, गुजरात आपको एक आपको क्या है कि महाराष्ट्र, और उसके बाद ये क्या है कि गोवा। यानी कि कहने के तात्पर्य ये है कि अगर हम सभी बात करते हैं कि पश्चिमी यानी कि वेस्ट अगर जोन की बात करते हैं तो इसमें एक गोवा है, दूसरा आपको महाराष्ट्र है, तीसरा आपको गुजरात है, चौथा आपको क्या है कि राजस्थान है। तो यहां पर विशेष करके ध्यान रखिएगा कि एक क्या है कि राजस्थान है, कौन सा है तो राजस्थान है। उसके बाद विशेष करके ध्यान रखिएगा क्या है तो आपको क्या कि गुजरात है, गुजरात है। उसके बाद आपको क्या है कि महाराष्ट्र है, कौन सा है तो महा आपको राष्ट्र है। उसके बाद क्या है तो आपको गोवा। देखो बाबू कभी कभी प्रश्न पूछ लेता है कि पश्चिमी जोन में आपको कौन सी है, तो विशेष करके ध्यान रखिएगा कि पश्चिमी जोन के हम सभी अगर बात करें तो पश्चिमी जोन को विशेष करके ध्यान रखिएगा कि एक तो राजस्थान, दूसरा गुजरात, तीसरा क्या महाराष्ट्र, और चौथा क्या है कि गोवा।
अब इसके बाद हम सभी बात करते हैं कि इसके बाद जो हम सभी बात करते हैं, आपको विशेष करके ध्यान रखिएगा कि पूर्वी जोन की, अगर पूर्वी जोन की हम सभी बात करते हैं कि पूर्वी जोन के अंतर्गत कौन कौन से आता है, तो विशेष करके ध्यान रखना पूर्वी जोन के, ईस्टर्न जोन की बात करते हैं तो पूर्वी जोन में देखना बाबू कि एक आप जाएगा आपका बिहार, हम लोग जहां है किस जोन में है तो पूर्वी जोन में है। उसके बाद ये झारखंड, विशेष करके ध्यान रखना कौन सा, तो झारखंड पूर्वी जोन में। उसके बाद पश्चिम बंगाल किस जोन में है तो पूर्वी जोन में। और क्या है कि उड़ीसा कौन से है तो उड़ीसा किस जोन में है तो पूर्वी जोन में। कौन सा है तो उड़ीसा पूर्वी जोन में। यानी कि पूर्वी जोन की, पूर्वी अंचल की अगर हम सभी बात करें तो आपको चार आ रहा है। तो पूर्वी अंचल की अगर हम सभी बात करते हैं तो यहाँ पर विशेष करके ध्यान रखिएगा कि पूर्वी अगर अंचल की बात करें, पूर्वी अंचल की बात करें हम सभी, तो पूर्वी अंचल के अंतर्गत आपको विशेष करके तो एक भाई मान लेना कि मानना क्या है कि बिहार कौन सा है तो बिहार। दूसरा आपको मान लेना कौन सा कि आपको क्या है कि झारखंड, कौन सा झारखंड, कौन सा तो झारखंड। तीसरी अगर मान लें, तीसरी क्या है कि आपको बंगाल, कौन सा बंगाल। उसके बाद क्या है कि पश्चिम बंगाल। उसके बाद क्या है कि आपको क्या है कि ओडिशा, कौन सा ओडिशा। अब देखो भाई ये विशेष करके ध्यान रखें कि ये उड़ीसा, यानी कि चार क्या है कि एक ये बिहार, दूसरा आपको झारखंड, तीसरा आपको पश्चिम बंगाल और चौथा क्या कि उड़ीसा। यानी कि चार जो ऐसे राज्य हैं जिसे पूर्वोत्तर जोन में माना जाता है कि पूर्वी जोन में। पूर्वी अंचल की अगर हम सभी बात करते हैं तो पूर्वी अंचल में आपको देखने को मिल रहा है क्या कि बिहार, झारखंड, आपको क्या पश्चिम बंगाल और क्या है कि आपको उड़ीसा। कि पूरे ईस्टर्न जोन की हम सभी बात करते हैं तो ईस्टर्न जोन में आपको विशेष करके ध्यान रखिएगा ये चार राज्य शामिल है, कौन सा बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, आपको क्या उड़ीसा। अब उसके बाद कि अगर दक्षिणी जोन की हम सभी बात करते हैं कि दक्षिण अगर अंचल की बात करते हैं तो दक्षिण अंचल में देखो एक आपको विशेष करके ध्यान रखिएगा ये तेलंगाना, कौन सा ये तेलंगाना। उसके बाद आपको देखने को मिलेगा क्या है कि आंध्र प्रदेश, ये कौन सा आंध्र प्रदेश। उसके बाद ये कर्नाटका, कर्नाटका तो एक दो और क्या तीन। उसके बाद केरल, केरल। उसके बाद क्या है कि आपको तमिलनाडु, ये क्या है कि चार और एक किया ये पांच। यानी कि अगर दक्षिणी अगर बात करें, दक्षिण आपको अंचल की बात करें कौन सा, तो दक्षिण अंचल की हम सभी बात करें तो इसमें कितने राज्य हैं तो पांच राज्य। कौन से राज्य, पांच राज्यों को शामिल किया गया है कि दक्षिणी अंचल में, दक्षिण अंचल में। तो एक पहले विशेष करके ध्यान रखिएगा, अगर बात करते हैं तो क्या है तो तेलंगाना, कौन सा तेलंगाना। उसके बाद क्या है कि कर्नाटका, कौन सा? कर्नाटक। उसके बाद आपको देखने को मिलेगा क्या कि आपको केरल, कौन सा? तो केरल। उसके बाद आपको मिलेगा क्या कि आंध्र प्रदेश, कौन सा? आंध्र प्रदेश। विशेष करके ध्यान रखिएगा आंध्र प्रदेश। उसके बाद क्या है कि आपके क्या तमिलनाडु, कौन सा? तो तमिलनाडु। तो देखो भाई यहाँ पर देखने की जरूरत है कि ये सब क्या है कि साउथर्न जोन में है। कि साउथर्न जोन की अगर बात करते हैं तो एक आपको देखे तेलंगाना, और देखो क्रम पूछ लेगा कि क्रम में विशेष करके, तो एक नंबर पे क्या है कि अगर साउथर्न जोन की अगर बात करें, क्रम की बात करें, तो यहाँ पर देखिएगा कि क्रम की अगर बात करते हैं, विशेष करके ध्यान रखिएगा, तो क्रम की अगर बात करते हैं तो सबसे पहले क्या है कि सबसे यहाँ पर क्या तेलंगाना, उसके बाद आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के बाद विशेष करके ध्यान रखिएगा आपको क्या इसको शामिल कीजिएगा कौन सा, कर्नाटका, उसके बाद ये तब केरल, उसके बाद तमिलनाडु, है कि नहीं। तो आपको विशेष करके ये क्या है कि आपको साउथर्न जोन में है, दक्षिणी जोन में है, विशेष करके ध्यान रखिएगा। अब देखो बाबू, एक आपको क्या है कि मध्य जोन है, कि एक मिडिल जोन है, कि मध्य जोन के मध्य अंचल की बात करें तो मध्य अंचल को विशेष करके ध्यान रखिएगा, कौन सा, तो मध्य अंचल। मध्य अंचल में दो ही बस शामिल है। आप कहोगे कि दोनों जो है दो राज्य शामिल है, कौन कौन से राज्य शामिल है, तो दो राज्य, दो राज्य शामिल है। तो इसमें विशेष करके दोनों भाई हैं। जिस तरफ हम लोग बिहार झारखंड क्या है कि भाई है, उसी प्रकार से क्या है कि यहाँ पर भी दो भाई है, कौन से, तो एक क्या है कि मध्य प्रदेश है, कौन सा है, तो मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश विशेष करके, और दूसरी आपको क्या है कि आपको भाई साहब क्या छत्तीसगढ़, कौन सा है, तो छत्तीसगढ़, कौन सा, तो छत्तीसगढ़, इसको विशेष करके ध्यान रखिएगा छत्तीसगढ़, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये दोनों आपको विशेष करके ध्यान रखिएगा छत्तीसगढ़। तो ये जो क्या है कि ये दोनों आपस में क्या है कि दोनों क्या है कि मिडिल जोन में आते हैं। किस जोन में आते हैं, तो मिडिल जोन की अगर बात करेगा तो एक छत्तीसगढ़ और दूसरा क्या मध्य प्रदेश। तो मिडिल जोन में विशेष करके ध्यान रखिएगा ये मध्य जोन में आते हैं। देखो बाबू बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे जरूरी है कि मध्य जोन, ये दो ही है। इसीलिए आप देखते हो कि मध्य प्रदेश को हृदय स्थल भी क्या कहते हैं कि बोलते हैं कि मध्य प्रदेश को क्या हृदय स्थल। ये क्या मिडिल जोन की अगर हम सभी बात करते हैं तो मिडिल में क्या कि मध्य प्रदेश और दूसरी क्या है कि छत्तीसगढ़ है कि नहीं। तो यहाँ पर विशेष करके आपको क्या ध्यान रखनी है, है कि नहीं। अब इसके बाद क्या आ गया कि नॉर्थ ईस्ट जोन, कि अगर नॉर्थ ईस्ट जोन के बारे में हम सभी अगर बात करें तो विशेष करके ध्यान रखिएगा कि नॉर्थ ईस्ट जोन की अगर बात करते हैं कि उत्तर पूर्वी, तो विशेष करके ध्यान रखिएगा कि उत्तर पूर्वी आपको अंचल में कौन कौन से क्षेत्र आते हैं, तो विशेष करके ध्यान रखिएगा। तो देखो भाई कि नॉर्थ ईस्ट के ये एरिया है जितना है, ये क्या है कि एक तो देखो मेघालय, मेघालय आ रहा है, ये दिख नहीं रहा है तो भाई साहब इसको ले लेते हैं। तो अब आओ कि ये देखना कि ये क्या है कि मेघालय, ये जो क्या है कि एक मेघालय, दूसरी आपको क्या है कि त्रिपुरा, तीसरी आपको क्या मिजोरम, और चौथी क्या है कि आपको क्या है कि ये आपको कौन सी मणिपुर, पांचवी आपको क्या है कि नागालैंड, छठवीं क्या है कि असम, सात सात रानियों का, इसको विशेष करके ध्यान रखिएगा कि ये अगर उत्तर पूरब की बात करें हम सभी, उत्तर पूर्वी अगर अंचल की बात करें हम सभी, किसकी बात करें तो अंचल की बात करें तो उत्तर पूर्वी अंचल में क्या आते हैं तो कितने राज्य आते हैं बाबू, तो यहाँ पर विशेष करके ध्यान रखिएगा कि आपको सात राज्य आएंगे। कितने राज्य आएंगे तो सात राज्य, कितने राज्य आएंगे तो सात राज्य अंचल में। सात राज्य इसमें कौन कौन से, उत्तर पूर्वी अंचल की बात करें तो जितने नॉर्थ ईस्ट के जो ये क्षेत्र है, जैसे कि अरुणाचल प्रदेश, कौन सा, तो विशेष करके ध्यान रखिएगा कि अरुणाचल आपको क्या कि प्रदेश, विशेष करके ध्यान रखिए अरुणाचल प्रदेश। दूसरी आपको क्या है कि असम, कौन सा, असम। तीसरी आपको क्या तो मेघालय, कौन सा, मेघालय। मेघालय के बाद से आपको क्या कि विशेष करके ध्यान रखिएगा कि आपको मेघालय के बाद क्या कि आपको त्रिपुरा, कौन सा, त्रिपुरा। त्रिपुरा के बाद से आपको क्या कि मिजोरम, कौन सा, मिजोरम। मिजोरम के बाद से आपको क्या कि मणिपुर, कौन सा, तो मणिपुर, कौन सा, मणिपुर। मणिपुर के बाद आपको क्या है कि नागालैंड, कौन सा है, क्या है कि नागालैंड। तो ये वाला भाई क्षेत्र को देखना कि ये कितने राज्य है, तो नॉर्थ ईस्ट में विशेष करके ध्यान रखिएगा। तो ये जो क्या है कि सात राज्य, कितने राज्य हैं तो सात राज्य, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहां पर कभी-कभी विशेष करके ध्यान रखिएगा कि इन सभी क्षेत्रों को पूछ लेगा कि नॉर्थ ईस्ट के एरिया में कौन-कौन से आते हैं राज्य, तो विशेष करके ध्यान रखेंगे कि ये पूर्वी क्षेत्र में जितना, ये आपको विशेष करके ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर जो है कि ये सभी क्षेत्र क्या होते हैं कि नॉर्थ ईस्ट में आप आते हैं। तो एक, दो, तीन और चार, पाँच, छः और क्या सात, ठीक है ना। इन सभी क्षेत्रों को विशेष करके ध्यान रखिएगा। अब देखना है हम सभी को कि हमने देख लिया कि मिडिल जोन में कौन सा है, कि नॉर्थ ईस्ट जोन में क्या है, उत्तरी जोन में आपको नॉर्थ जोन में कौन सा है, वेस्ट जोन में क्या है, दक्षिणी साउथ जोन में क्या है। तो इन सभी के अलावा एक प्रश्न पूछता है कि बाउंड्री से रिलेटेड, कि अगर मान लो कि भारत का अगर कोई राज्य है तो उस राज्य से कितने देशों की सीमा लगती है। एक राज्य मान लो कि ये महाराष्ट्र ये थी जो क्या मान लेते कि ये क्या हो गया कि पश्चिम बंगाल, तो पश्चिम बंगाल से भारत के कितने देशों की सीमा लगती है। तो एक राज्यों के साथ देशों की सीमा को देखेंगे कि राज्यों के साथ देशों की सीमा के बारे में हम सभी देखते हैं कि यहाँ सबसे पहले विशेष करके ध्यान रखिएगा कि राज्यों के साथ जो है कि कितने देशों की सीमा लगती है। तो देशों की सीमा की अगर बात करें सबसे पहले, तो अगर मान लीजिए कि हम लोग ले लेते हैं एक क्या कि एक पहले जहां तीन देशों से लग रहा है उसको पहले लेते हैं, फिर उसके बाद जहां दो देशों से लगेगा उसके बाद लेते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा कि एक पश्चिम बंगाल एकमात्र ऐसा देश है, पश्चिम बंगाल को देखो भाई, अब पश्चिम बंगाल और सिक्किम दो विशेष करके ध्यान रखिएगा, पश्चिम बंगाल और सिक्किम ऐसे दो गो देश हैं कि जिस दो गो राज्य जो है पश्चिम बंगाल और सिक्किम ऐसे दो राज्य हैं कि जिससे क्या कि तीन देशों की सीमा लगती है। कितने देशों की सीमा लगती है? तो तीन देशों के। तो याद रखिएगा कि पश्चिम बंगाल कौन सी, तो पश्चिम बंगाल और क्या है कि सिक्किम कौन सी है, तो सिक्किम कौन सी है, तो सिक्किम। अगर बात करें देखो कि पश्चिम बंगाल और सिक्किम ये दो ऐसे भारत के राज्य हैं, इससे तीन देशों की सीमा लगती है। ये दो राज्य से क्या होती है कि तीन देशों की सीमा लगती है। कितने देशों की सीमा लगती है? तो देख भाई, एक क्या है कि भूटान, एक क्या है कि भूटान, कौन सा भूटान, और दूसरा आपको क्या है ससुर चीन, कौन सी, तो दूसरा क्या है कि चीन, और तीसरा क्या है कि आपको नेपाल, तीसरा क्या है कि आपको नेपाल। देखो भाई ये तीन देश जो है, दो ऐसे भारत के राज्य हैं, ये दो राज्य ऐसे हैं, दो राज्यों भारत के दो राज्यों ऐसे हैं कि जिससे क्या कि आपको तीन देशों की सीमा लगती है, दो राज्य से। कितने राज्यों से? तो दो राज्य से कितने की सीमा लगती है, विशेष करके ध्यान रखिएगा, दो राज्य से कितने की सीमा लगती है, तो तीन देशों की, है कि नहीं? दो राज्य से कितने की सीमा लगती है, तीन देशों से। अब इसके बाद देखो कि अगर हम सभी बात करते हैं कि यहां पर देखिएगा कि एक अरुणाचल प्रदेश भी है, उससे भी तीन देशों की सीमा लगती है, एक अरुणाचल प्रदेश, तो इसमें एक अरुणाचल प्रदेश से अगर बात करें तो उससे भी तीन देशों से, मगर डिफरेंट है, तो इसलिए हम सभी इसको अलग कर देते हैं। इसको क्या कर देते हैं कि अलग कर देते हैं। यहाँ पर देखना कि इसे भी तीन देशों की सीमा लगती है, ये तीन देश हो गया। तो एक विशेष करके ध्यान रखिएगा कि अरुणाचल प्रदेश की हम सभी अरुणाचल प्रदेश की अगर हम सभी बात करें तो इससे भी तीन देशों की लग, तो एक तो आपको क्या कि चीन, और दूसरा क्या है कि आपको भूटान, ये कॉमन है, और तीसरा आपको क्या है कि म्यांमार, कौन सा, तो ये तीन देशों की सीमा लग रहा है। तो एक इधर देख रहे हैं कि ये म्यांमार वाला जो क्षेत्र है इसका सीमा लग रहा है, इसका भी आपको क्या ये चाइना से लग रहा है, और उसके बाद यहाँ पर क्या कि भूटान, तो ये क्या है कि तीसरा है, ये दो, ये फर्स्ट है कि नहीं। तो तीन देशों की सीमा किसके साथ, अरुणाचल प्रदेश के साथ भी लग रहा है, कितने देशों के साथ, तो तीन देशों के साथ, वो भी कौन कौन से, चाइना, भूटान और क्या म्यांमार से, है कि नहीं। उसके बाद देखो बाबू कि दो देशों के अगर साथ कितने देशों की सीमा लगती है, तो दो, दो राज्यों के, दो किस राज्य की सीमा दो देशों से लगती है, तो एक आपको मिजोरम मिल रहा है यहाँ पर, विशेष करके ध्यान रखिएगा मिजोरम है, उसके बाद क्या है कि असम है, मिजोरम और क्या है, सॉरी मिजोरम और असम, मिजोरम और असम, उसके बाद क्या है कि उत्तराखंड, तो ये अलग अलग है। तो पहले इन क्षेत्रों से ले लेते हैं, विशेष करके ध्यान रखिएगा कि एक मिजोरम की अगर बात करें तो मिजोरम से जो विशेष करके ध्यान रखिएगा कि मिजोरम से कितने देशों की सीमा लगता है, तो दो देशों से, दो देशों से, है कि नहीं। तो इसमें कौन कौन है भाई शामिल, तो एक मिजोरम से कौन सा लग रहा है, तो म्यांमार से, और उसके बाद बर्मा से, और दूसरी क्या है कि आपको बांग्लादेश से, है कि नहीं, कौन सा, तो बांग्लादेश से, कौन सा लग रहा है, तो बांग्लादेश से, है कि नहीं, किससे लग रहा है, तो बांग्लादेश से। तो एक दूसरा विशेष करके ध्यान रखिएगा, एक क्या है कि म्यांमार और दूसरा क्या है कि आपको क्या है बांग्लादेश से। अब यहां पर दो देशों से इसकी सीमा लग रही है, देख रही है, विशेष करके ध्यान रखिए, दो देशों के साथ सीमा लग रही है। इसके बाद एक आपकी क्या है कि विशेष करके ध्यान रखिएगा कि एक आपके जो बचा आपको क्या है यहाँ पर असम, तो असम से भी भाई देखो यहाँ पर ये असम से भी दो देशों की सीमा लग रही है, देखो असम से एक तो आपको भूटान, एक क्या तो आपको भूटान, विशेष करके ध्यान रखना कि एक क्या है कि ये भूटान का बाउंड्री लग रहा है, यहीं पर आपको असम का इन क्षेत्रों में भी लग रहा है, इन क्षेत्रों में भी असम से भी। तो असम जो है, असम से दो देशों की क्या सीमा लगती है, तो विशेष करके ध्यान रखिएगा कि असम की अगर हम सभी बात करें तो असम से दो देशों की, एक क्या है कि भूटान और दूसरी क्या है कि बांग्लादेश, कौन सा कि बांग्लादेश। तो ये देखो भाई कि दो देशों से सीमा लगती है, कितने देश से, तो दो देश, दो देश से, कितने देश से सीमा लगती है, तो दो देश से। अब यहां पर एक प्रश्न और पूछता है कि इस दो देश की तो सीमा इनसे लग रही है, विशेष करके ध्यान रखिएगा, इन क्षेत्रों में तो हो गया कि आपको पश्चिम बंगाल, सिक्किम को दो दे, तीन देशों से सीमा लग रही थी सेम सेम, तो इसलिए हम इसको बता दिए कि सिक्किम से विशेष करके ध्यान रखिएगा कि एक सिक्किम से क्या की, सॉरी सिक्किम से अलग, हाँ सॉरी बंगाल से आपको क्या था कि बंगाल से भूटान, आपको बांग्लादेश और यहाँ पर क्या है कि चाइना से नहीं लग रहा था बाबू, इसको अलग अलग है। तो हल्का इसमें देख लीजिएगा, सिक्किम में जो विशेष करके ध्यान रखिएगा, सिक्किम के साथ क्या है कि नेपाल भी एक है, तो नेपाल इसको एक बांग्लादेश इसमें, इसके साथ एक जोड़ लीजिएगा आपको क्या कि इसके चाइना के जगह पर क्या कि बंगाल, बांग्लादेश, बांग्लादेश इसको सॉरी, तो इन क्षेत्रों में कि आपको बांग्लादेश है कि नहीं, इसको विशेष करके ध्यान रखिए। नेक्स्ट अब देखो बाबू कि अगर हम सभी बात करें कि उत्तर उत्तराखंड से, तो उत्तराखंड से दो देशों से, एक क्या है कि इधर देखना कि नेपाल का ये बॉर्डर है, नेपाल क्षेत्र वाला, और दूसरा क्या है कि ये तिब्बत, किसका, चीन का, किसका, तो चीन का। तो अगर हम सभी बात करें कि विशेष करके ध्यान रखिएगा कि अगर उत्तराखंड की बात करें हम सभी कि एक क्या है कि उत्तराखंड की अगर बात करें तो उत्तराखंड से दो देशों की सीमा लग रहा है, एक तो क्या कि आपको चीन का, और दूसरा आपको देखना कि आपको क्या कि नेपाल, किसकी, तो नेपाल का। ये दो देशों की सीमा लग रहा है यहाँ पर, विशेष करके ध्यान रखिएगा। ये उत्तराखंड अपना है और उत्तराखंड से एक नेपाल ही है और दूसरा क्या कि ये चीन है कि नहीं। तो दो देशों की सीमा लग रहा है किससे, कि आपको उत्तराखंड से, किससे, उत्तराखंड से। उसके बाद देखना कि उसके बाद अगर ये बात करें तो हिमाचल से भी एक ही का लग रहा है, किससे, इससे सिर्फ क्या आपको चीन से। उसके बाद से आपके देखिएगा कि ये लद्दाख है, तो लद्दाख के भी तीन देशों से सीमा लग रहा है इस लद्दाख से, एक क्या कि चाइना, दूसरा आपको क्या कि चाइना के बाद से आपको विशेष करके ध्यान रखिएगा ये चाइना, उसके बाद क्या पाकिस्तान, एक क्या है कि अफगानिस्तान है कि नहीं, तो तीन से लग रहा है। अब इसके आंतरिक भाग में हम सभी प्रवेश करते हैं, तो आंतरिक भाग में जैसे हम सभी प्रवेश करते हैं तो एक प्रश्न आता है कि किस राज्यों के साथ सबसे ज्यादा बाउंड्री लगता है, किस राज्यों के साथ सबसे ज्यादा बाउंड्री लगता है, किस राज्यों के साथ कम बाउंड्री लगता है, तो उसके बारे में जानना है, है कि नहीं। तो हमें एक विशेष करके ध्यान रखना कि पहले हम पूरब से शुरू करते हैं। तो पूरब में आपको देख लेते हैं कि एक असम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर देखना है कि एक जो ये असम है, असम के साथ क्या है कि कितने राज्यों की बाउंड्री लग रहा है। देखो यहाँ पर विशेष कितने राज्यों के साथ, असम के साथ जो राज्यों के बाउंड्री लगती है, कितनी सीमा लग, कितने राज्यों के, भारत के कितने राज्यों की सीमा लगती है? तो एक आपको लग रहा है किसका, अरुणाचल प्रदेश का, दूसरा आपको नागालैंड का, तीसरा आपको मणिपुर का, चौथा आपको क्या मिजोरम का, अब पांचवा आपको किसका कि आपको त्रिपुरा को, और छठवां आपको क्या मेघालय का, और सातवां क्या है कि यानी कि सात राज्यों की सीमा लगती है असम से, सात राज्यों के। अगर हम सभी बात करें कि किससे बात करें तो असम, असम से कितने राज्यों की लगती है सीमा, तो सात राज्यों के। कितने राज्यों के? सात राज्यों के। कितने राज्यों के? सात राज्यों के। अब आप उस सात राज्यों को विशेष करके ध्यान रखना, कौन कौन से लगेगा, तो एक जो क्या है कि अरुणाचल प्रदेश, कौन सा? अरुणाचल प्रदेश। दूसरी जो क्या है कि अरुणाचल प्रदेश के बाद आपको क्या है कि नागालैंड, कौन सा? कि नागालैंड। देखिए समझने की जरूरत है कि इनसे देखते चलना है। उसके बाद क्या है कि मणिपुर, कौन सा? तो मणिपुर। उसके बाद विशेष करके मणिपुर के बाद आपको क्या है कि मिजोरम, मिजोरम, मिजोरम के बाद क्या है कि आपको त्रिपुरा, त्रिपुरा के बाद आपको विशेष करके मेघालय, कौन सा? मेघालय। उसके बाद मेघालय के बाद से आपको क्या कि पश्चिम बंगाल, कौन सा? तो पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल, कौन सा? तो पश्चिम बंगाल। तो इतने राज्यों की क्या लग रही कि सीमा लग रही है, विशेष करके ध्यान रखिएगा कितने राज्यों की सीमा लग रही है, तो सात राज्यों की। असम के साथ सात राज्यों की बाउंड्री लग रही है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है इसको। यानी कि असम क्या है कि एक इसे सात रानियों वाला जो इसे बोला जाता है, विशेष करके ध्यान रखिएगा। तो असम जो क्या है, असम बीच इसके धुरी में है, यानी कि असम पर जो नियंत्रण करता है तो वो मान लो कि सब पूर्वी क्षेत्रों में कंट्रोल करेगा। तो असम से कितना, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, आपको क्या इम्फाल, सॉरी मणिपुर, मणिपुर के बाद मिजोरम, मिजोरम के बाद त्रिपुरा, उसके बाद मेघालय, उसके बाद बंगाल, है कि नहीं। अब यहाँ पर देखिए कि इनसे तो लग रहा है, इसको विशेष करके ध्यान रखिएगा इतने राज्यों को। उसके बाद हमको एक चीज और दिख रहा है कि यहाँ पर बात करें कि एक तो मध्य के ले लेते हैं आपको क्या कि महाराष्ट्र, सॉरी मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश से भी देख लेते हैं कि लगभग लग रहा है कि इसको विशेष करके ध्यान रखिएगा। ये क्या कि पश्चिमी क्षेत्र में मध्य प्रदेश की अगर हम सभी बात करें तो एक राजस्थान से लग रहा है पहला, दूसरा मान लो गुजरात से लग रहा है दूसरा, तीसरा आपको देख रहे हैं कि महाराष्ट्र से लग रहा है। किससे लग रहा है बाबू? कि महाराष्ट्र से भी लग रहा है। चौथा आपको देख रहे हैं कि आपको छत्तीसगढ़ से भी लग रहा है। किससे लग रहा है? तो छत्तीसगढ़ से। अब पांचवा आपको देख रहे हैं कि गुजरात, ये थी उत्तर प्रदेश से।
यानी कि पांच से लग रहा है, ज्यादा नहीं लग रहा है हमें जहां तक देखें कि ये कितना, तो पांच राज्यों से, मध्य प्रदेश से कितने राज्यों की सीमा लगता है, तो विशेष करके ध्यान रखिएगा कि मध्य प्रदेश से पांच राज्यों की, कितने राज्यों की की सीमा लगती है, सीमा लगती है पांच राज्यों की। तो पांच राज्य में एक क्या है कि आपको गुजरात है, दूसरा आपकी अगर हम सभी बात करें तो क्या है कि राजस्थान है, कौन सा है तो राजस्थान है। तीसरी अगर हम सभी बात करें, तीसरी अगर जो हम सभी बात करें तो तीसरी विशेष करके ध्यान रखिएगा कि महाराष्ट्र है, कौन सा है तो महाराष्ट्र है। चौथी अगर जो बात करें तो आपको क्या है कि इसके भाई है जो क्या है कि छत्तीसगढ़ है, कौन सी है तो छत्तीसगढ़ है, विशेष करके ध्यान रखिएगा कि छत्तीसगढ़ है, विशेष करके ध्यान रखिएगा। उसके बाद से क्या है कि आपको पांचवा जो क्या है कि उत्तर प्रदेश है, कौन सा है तो उत्तर प्रदेश है। देखो भाई, तो इतने राज्यों की क्या लग रही है कि बाउंड्री लग रही है मध्य प्रदेश से, तो कभी कभी पूछ लेगा, तो इसको ध्यान रखना कि इन मध्य प्रदेश निम्न में से किस राज्य की सीमा नहीं लगता है, है कि नहीं, तो आपको विशेष करके ध्यान रखते, जो लगता है उसको भाई याद करके रखो ना कि ये पांच राज्यों के लगता है तो पांच राज्यों के याद करके रखो। फिर इसके बाद एक आते हैं कि आपको देख लेते हैं क्या कि विशेष करके ध्यान रखना कि आपको क्या है कि उत्तर प्रदेश को देखिए कि एक उत्तर प्रदेश है तो इस उत्तर प्रदेश के कितने राज्यों के साथ सीमा लगती है, तो एक आपको देखना कि हिमाचल प्रदेश से, यहां पर देखिए, दूसरा क्या उत्तराखंड, एक हिमाचलो प्रदेश से दिखाई दे रहा है, दूसरा क्या कि आपको उत्तराखंड, तीसरा आपको हरियाणा, चौथा आपको राजस्थान, कितना, चौथा आपको राजस्थान, पांचवा आपको मध्य प्रदेश, छठा आपको छत्तीसगढ़, उसके बाद सातवां आपको क्या झारखंड, और आठवां आपको क्या कि आपको बिहार है कि नहीं। तो ये देखो हमें तो लग रहा है कि यही सबसे ज्यादा राज्यों से सीमा लगता है भाई, इसको देखो यहाँ पर जो इस क्षेत्रों में, इन क्षेत्रों में झारखंड से भी लग रहा है, तो इसको विशेष करके ध्यान रखिएगा। हमें लग रहा है कि अगर बात करें कि उत्तर प्रदेश से भारत के हो सकता हो कि इससे सबसे ज्यादा राज्यों से सीमा लगता है, तो विशेष करके ध्यान रखिएगा कि किसको, तो उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश से आठ राज्यों की सीमा लगती है। कितने राज्यों की सीमा लगती है? आठ राज्यों के। किसकी लगती है? तो सीमा लगती है आठ राज्यों की। अब आठ राज्यों में विशेष करके ध्यान रखना कि एक तो विशेष करके उत्तराखंड, कौन सा, तो विशेष करके ध्यान रखना क्या कि उत्तराखंड, कौन सा, तो उत्तराखंड। दूसरा आपको क्या कि हिमाचल प्रदेश, कौन सा, तो हिमाचल प्रदेश। तीसरा अगर जो बात करें क्या तो हरियाणा, तीसरा कौन सा है तो हरियाणा, विशेष करके ध्यान रखिएगा हरियाणा। उसके बाद से विशेष करके हरियाणा के बाद से आपको ध्यान रखिएगा क्या कि राजस्थान, राजस्थान, और राजस्थान के बाद आपके क्या कि मध्य प्रदेश, कौन सा, तो मध्य प्रदेश, प्रदेश, मध्य प्रदेश के बाद आपको क्या कि छत्तीसगढ़, कौन सा, तो छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़। उसके बाद छत्तीसगढ़ के बाद आपको झारखंडों से लग रहा है भाई, किससे लग रहा है कि झारखंड। तो इस झारखंड के बाद से आपको क्या है कि आपको विशेष करके ध्यान रखिएगा कि बिहार, कौन सा, तो बिहार। देखिए तो ये जो क्या है कि आठ राज्यों की जो क्या लग रही है कि सीमा लग रही है, विशेष करके ध्यान रखिएगा आठ राज्यों की। जब भी आप पढ़ते हो तो इस बातों को विशेष करके ध्यान रखिएगा कि आपको बैठ के आराम से पढ़ने, ये नहीं कि चलो वीडियो दस मिनट पांच मिनट तीन मिनट देख लिया तो हो गया, ऐसा नहीं। इसको आराम से एक एक करके इसको ऐसे करके आपको देखना है। तो विशेष करके ध्यान रखना कि यूपी से कितना, तो अगर बात करें कि यूपी से देख रहे हो कि आठ राज्यों की सीमा लग रही है, कितने राज्यों की सीमा लग रही है, तो आठ राज्यों की सीमा। तो ये क्या है कि सबसे ज्यादा राज्यों से इसकी सीमा लग रही है कि नहीं। एक विशेष करके ध्यान रखिएगा कि हम सभी बात करते हैं कि अगर बात करें तो आठ राज्यों की लग गया, इसे पांच से, इसे आपको सात से असम से, है कि नहीं। उसके बाद एक यहां पर देखते हैं कि तेलंगाना, या मान लीजिए कि हम एक साइड से लेकर चलते हैं कि अगर मान लो कि राजस्थान से बोले तो राजस्थान से भी देखिए कि राजस्थान से अगर बात करें, इस साइड से पहले लेकर चलते हैं कि राजस्थान से तो एक पहले पंजाब, दूसरा आपको क्या कि हरियाणा, तीसरा आपको क्या है कि उत्तर प्रदेश, चौथा आपको क्या मध्य प्रदेश, आप पांच इससे पांचवा आपको क्या कि गुजरात। तो अगर हम सभी बात करें राजस्थान की, किसकी बात करें तो राजस्थान, तो राजस्थान की, तो यहां से कितने राज्यों की सीमा लगता है, तो पांच राज्यों की। कितने राज्यों की, तो पांच राज्यों की। ध्यान रखिएगा। एक प्रथम अगर जो बात करते हैं तो राजस्थान से क्या, तो गुजरात। दूसरी अगर जो बात करते हैं तो मध्य प्रदेश, कौन सा आपको मध्य प्रदेश। तीसरी अगर जो बात करें क्या तो उत्तर प्रदेश, कौन सा, तो उत्तर प्रदेश। अगर चौथी अगर जो बात करें हम सभी तो उत्तर प्रदेश के बाद आपको क्या है, तो विशेष करके ध्यान रखिएगा चौथी आपको क्या पंजाब, सॉरी हरियाणा, उसके बाद क्या है कि आपको पंजाब, पंजाब। तो इन जो क्या है कि राजस्थान से कितने राज्यों की सीमा लग रहा है, तो यहाँ पर देख रहे हैं कि आपको विशेष करके ध्यान रखिएगा, राजस्थान से लग रहा है कि गुजरात, आपको क्या मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और क्या हरियाणा, उसके बाद क्या पंजाब। तो इस बाउंड्री को भी विशेष करके ध्यान रखिएगा, ये जब पूछता है तो विशेष करके। नेक्स्ट देखो, अगर हम सभी पंजाब की अगर हम बात करें कि अगर हम सभी पंजाब की अगर बात करते हैं तो पंजाब में देखिए एक तो जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर जो केंद्र शासित प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश, दूसरा आपको हरियाणा और तीसरा आपको क्या है कि राजस्थान, यानी कि तीन राज्यों से कितना पंजाब की लगता है। पंजाब से कितने राज्यों की सीमा लगेगा? तो पंजाब से जो है कि तीन राज्यों से, कितने राज्यों से? तीन राज्यों से। और तीन राज्यों में विशेष करके ध्यान रखिएगा कि एक राजस्थान, दूसरी आपको क्या है कि हरियाणा, दूसरी क्या है कि हरियाणा, और तीसरी क्या है कि आपको विशेष करके ध्यान रखिएगा कि हिमाचल प्रदेश। तीसरी कौन सी है? तो हिमाचल प्रदेश। कौन सी है? तो हिमाचल प्रदेश। देखो भाई कि हमको विशेष करके ध्यान रखना कि ये तीन राज्यों से क्या इसकी सीमा लग रही है, हरियाणा, आपको हिमाचल प्रदेश। उसके बाद देखो कि अगर हम सभी बात करें उत्तराखंड से, तो अगर हम सभी बात करते हैं कि उत्तराखंड, तो उत्तराखंड ये वाला जो क्षेत्र है ना, तो इससे कितने राज्यों की सीमा लग रहा है, यहाँ पर देखना बाबू कि उत्तराखंड से आपको किसको लग रहा है, तो एक हिमाचल से, दूसरा आपको उत्तर प्रदेश से, यानी कि दो राज्यों की सीमा लग रहा है। कितने राज्यों की सीमा लग रहा है? तो दो राज्यों की सीमा लग रहा है। तो उत्तराखंड से विशेष करके ध्यान रखिएगा, उत्तराखंड से अगर बात करें तो दो राज्यों से, कितने राज्यों से? तो दो राज्यों से। पहला एक क्या है कि एक क्या है कि यूपी और दूसरा क्या है कि हिमाचल प्रदेश, ये दो राज्यों से। अब इसके बाद हम सभी बढ़ते हैं कि एक आपको देखिए यहाँ पे जो क्या है कि महाराष्ट्र से बात करते हैं, तो महाराष्ट्र में गुजरात हो गया था, गुजरात के सॉरी गुजरात में तो गुजरात से देखना कि एक क्या है कि आपको राजस्थान, दूसरा आपको मध्य प्रदेश, तीसरा आपको क्या कि महाराष्ट्र है कि नहीं। तो तीन राज्यों से आपको क्या सीमा लग रहा है। तो एक विशेष करके अगर गुजरात से हम सभी बात करें तो इससे कितने, तो तीन राज्यों से, कितने राज्यों से, तो तीन। कौन कौन से? तो एक क्या है कि राजस्थान, दूसरा आपको क्या है कि एमपी मध्य प्रदेश, तीसरा क्या है कि महाराष्ट्र, कौन सा, तो महाराष्ट्र। तो ये तीन राज्यों से लग रहा है, विशेष करके इसको ध्यान रखिएगा। उसके बाद अगर हम सभी बात करें इस महाराष्ट्र से, तो महाराष्ट्र में विशेष करके ध्यान रखिएगा कि महाराष्ट्र से अगर हम सभी बात करें तो महाराष्ट्र में देखो एक छत्तीसगढ़ पूरब में, उसके बाद देखना कि तेलंगाना, ये तेलंगाना से भी लग रहा है, छत्तीसगढ़ से, उसके बाद मध्य प्रदेश से, उसके बाद चौथा आपको गुजरात से, और पांचवा आपको क्या कर्नाटक से। यानी कि हम सभी महाराष्ट्र की अगर बात करते हैं, अगर महाराष्ट्र से तो कितने राज्यों से, तो पांच राज्यों, कितने राज्यों से, तो पांच राज्यों से। पहला क्या आपको क्या कि गुजरात, गुजरात से ही अलग हुआ था, इसके बारे में विशेष करके ध्यान रखिएगा कहां से अलग हुआ था, तो गुजरात से। दूसरी आपको क्या है कि गुजरात के बाद विशेष करके ध्यान रखिएगा कि मध्य प्रदेश, कौन सा, तो मध्य प्रदेश। तीसरी अगर क्या है कि आपको कर्नाटक, उसके बाद कर्नाटक के बाद से क्या है चौथी कि तेलंगाना, कौन सा, तेलंगाना। उसके बाद क्या है कि आपके छत्तीसगढ़, उसके बाद क्या है कि छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़, इतने से लग रहा है, इसको विशेष करके ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखो बाबू कि एक मान लो कि तेलंगाना को हम सभी ले लेते हैं, तो तेलंगाना से देखना कि एक किसको किसको लगेगा, तो एक छत्तीसगढ़ के लग ही रहा है, महाराष्ट्र को लग ही रहा है दूसरा, उसके बाद तीसरा आपको कर्नाटक, चौथा आपको क्या कि आंध्र प्रदेश, इस चार राज्यों से लग रहा है, विशेष करके ध्यान रखिएगा। तो यहाँ लिखने की जरूरत नहीं। उसके बाद एक देख लेना कि आपको कर्नाटक से, कि विशेष करके अगर बात करें तो कर्नाटक से, तो कर्नाटक से एक महाराष्ट्र का लग रहा है, और दूसरा जो क्या लग रहा है कि आपको ये कर, आपको क्या कि आंध्र तेलंगाना, उसके बाद आंध्र प्रदेश तीसरा, देखो बाबू तीन, और एक तमिलनाडु, तमिलनाडु, उसके बाद क्या है कि केरला पांच, यानी कि पांच, कर्नाटक से भी पांच राज्यों की सीमा लग रहा है। तो कर्नाटक से अगर बात करें तो कर्नाटक से कितने राज्यों की, तो पांच राज्यों के। तो इसमें विशेष करके ध्यान रखिएगा, तो पांच राज्यों में विशेष करके कर्नाटक से किसके, तो एक महाराष्ट्र, कौन सा, एक महाराष्ट्र। दूसरा आपको विशेष करके ध्यान रखिएगा कि क्या तेलंगाना, कौन सा, उसके बाद तेलंगाना के बाद क्या कि आंध्र प्रदेश, कौन सा, तो आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के बाद से आपको तमिलनाडु, कौन सा, कि तमिलनाडु।
तमिलनाडु। उसके बाद तमिलनाडु के बाद से आपको देखना कि आपको क्या है कि केरल, और केरल के बाद आपको क्या है कि केरल के बाद आपको क्या है कि गोवा, गोवा। इतने राज्यों से क्या लग रही है कि सीमा लग रही है, इसको विशेष करके गोवा से भी लग रहा है, यानी कि छह राज्यों से लग रहा है, यानी कि छह राज्यों से लग रहा है। तो हम सभी यहां तक ले देखा। नेक्स्ट हम सभी ने क्या करेंगे कि साथ में इसके साथ घटना चक्रों को अध्ययन करते हुए आगे बढ़ेंगे। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।